इस डीसी मशीन में देख सकते हैं कि हमारे पास दो पोल हैं, एक ऊपर की तरफ एक नीचे की तरफ। तो पोलों की संख्या कितनी है? दो है। तो उसी आधार पर armature में वाइंडिंग जो की जाती है तो उसमें जो pole pitch बनाई जाती है वो उस पोल के आधार पर बनाई जाती है। तो इसमें टोटल स्लॉटों की संख्या कितनी है वो देखा जाएगा, ठीक है। तो काउंटिंग करो तो एक जन।
चौबीस।
चौबीस।
चौबीस है। तो चौबीस है तो अब जानते हैं कि हमारा जो ये पोल का एंगल, इलेक्ट्रिक एंगल होता है 180 डिग्री का होता है। तो इस आधार पे इसमें वाइंडिंग का pole pitch भी रहेगा, मतलब वाइंडिंग का पिच जो रहेगा वो भी 180 का होगा। 180 का अर्थ होता है कि आधा वृत्ताकार, और आधा वृत्ताकार में आपका 12 स्लॉट इधर पड़ेगा, 12 स्लॉट इधर पड़ेगा। तो उस आधार पे हमारा वाइंडिंग का देख सकते हैं एक किनारा जो है, इस वाइंडिंग को देखते हैं तो ये इधर आके मिला है, तो यहाँ से और इसका एक किनारा जो है हम देख सकते हैं इधर मिला हुआ है, ठीक है। तो अब यहाँ से हम काउंट करते हैं कि कितना हो रहा है उस किनारे से इस किनारे के बीच में स्लॉटों की संख्या।
तेरह सर तेरह होता है।
नहीं बारह आएगा। टूटा हो तो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह।
तेरह आ रहा है, इसमें तेरह आ रहा है क्या?
सर तेरह जी।
उधर देखो तो।
हाँ इधर ग्यारह आ रहा है।
बारह बारह हुआ सर।
ग्यारह ग्यारह।
एक बार।
तो इसमें सिंपल अर्थ में होता ये है कि हमेशा याद रखिएगा कि हमेशा जो है जितना पोल होता है उसमें हम लोग क्या करते हैं, अगर हम लोग pole pitch निकालना होता है उस तरीके में क्या होता है, इसमें एक मिस्टेक किया गया है, इसमें 12 12 में नहीं डिवाइड करके 11 कर दिया गया है एक साइड में, एक साइड में 13 कर दिया गया है, ठीक है।
मतलब।
लेकिन नियम तो क्या होता है, इसमें हमारा pole pitch का फॉर्मूला होता है नंबर ऑफ स्लॉट बटा नंबर ऑफ पोल। यहाँ दो पोल है, यहाँ दो पोल है, तो हम लोग क्या करेंगे, इसमें जो है स्लॉट टोटल 24 है, उसको डिवाइड करेंगे दो पोल की संख्या इससे, तो टोटल निकल जाएगा। एक वाइंडिंग का दोनों किनारों के, मतलब एक वाइंडिंग के द्वारा जो कवर हो जा रहा है हमारा स्लॉटों की संख्या, वो हाफ हो जाएगा। कैसे? स्लॉट 24, दो डिवाइड किए पोल, 12 आ गया, तो हमारे हमेशा कॉइल जो बंधाएगा एक कॉइल, उसका एक किनारा जो है मानते हैं एक में है तो दूसरा किनारा जो है बारह में होगा। समझ में आ गया? तो इस आधार पे हमारा, हम लोग armature के जो वाइंडिंग होता है वो किया जाता है। और यहाँ पे जान देखिएगा कि यहाँ पे ये, ये डबल लेयर वाइंडिंग है, क्योंकि यहाँ पे दो कॉइल का किनारा एक में जाके मिल जा रहा है, ठीक है, इसलिए ये डबल लेयर वाइंडिंग सिस्टम है, इसका उपयोग किया गया है, ठीक है।